नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Perfectmobilesolution पर। दोस्तों ये जो हैंडसेट आप हमारे हाथ में देख रहे हैं Huawei ब्रांड का है। यहाँ देखिए Huawei की ब्रांडिंग है और दोस्तों यहाँ नीचे की तरफ आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ मॉडल नंबर प्रिंट है। मॉडल नंबर है dralx2, यानी कि Y5 Prime 2018। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Y5 Prime 2018। ओके, और दोस्तों डिवाइस में प्रॉब्लम ये है, यहाँ से मैं सिंपल इसे अनलॉक करता हूँ और ये देखिए डिवाइस हमारी Pattern Lock है। ओके, तो दोस्तों अगर आपकी डिवाइस पे किसी भी टाइप का लॉक लगा हुआ है तो आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिए और फाइनली दोस्तों वीडियो पूरा देखने के बाद आप अपने डिवाइस का Pattern Lock, pin lock या password lock, किसी भी टाइप का लॉक घर बैठे बैठे बहुत आसानी से रिमूव कर पाएंगे। ओके, तो सबसे पहले हमको करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे डिवाइस को हमें सिंपल पावर ऑफ करना होगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे पावर बटन को प्रेस करके डिवाइस को यहाँ से पावर ऑफ कर लेता हूँ। ओके, डिवाइस हमारी पावर ऑफ हो गई। और अब आते हैं दोस्तों डिवाइस के राइट साइड में। ठीक है, राइट साइड में आएंगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे तीन बटन देखने को मिलेगी। ठीक है, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और सिंपल ये पावर बटन। ओके, यहाँ पे आपको तीन बटन देखने को मिल रही है। ठीक है, और अब यहाँ से दोस्तों वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपल करना ये है, ये जो वॉल्यूम अप वाली बटन है, ऊपर वाली बटन, ठीक है, प्लस वाली, आपको इसे प्रेस करके रखना है। ठीक है, और सिंपल डिवाइस को ऑन करना है। कुछ सेकंड बाद आप अपने डिस्प्ले पे ये देखिए इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अब आप अपनी दोनों फिंगर यहां से हटा लीजिए। ठीक है, तो यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहां नीचे की तरफ आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं। ठीक है, रिकवरी, इमरजेंसी, फास्ट बूट और नॉर्मल। ठीक है, ये चार ऑप्शन मिल रहे हैं। ठीक है, और ऊपर की तरफ ध्यान से देखिए, ऊपर की तरफ आपको जो है कि यहाँ पे लिखा हुआ है वॉल्यूम अप टू सेलेक्ट और वॉल्यूम डाउन टू ओके, यानी कि वॉल्यूम अप से आपको सेलेक्ट करना है और वॉल्यूम डाउन से आपको ओके करना है। ये चीज आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, अब यहाँ दोस्तों चूंकि आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, ठीक है, तो आपको सिंपल जाना होगा recoverymode पे। ठीक है, ये ऊपर वाले ऑप्शन पे। ठीक है, तो याद रहे दोस्तों यहाँ लिखा है वॉल्यूम अप टू सेलेक्ट, यानी कि अप से ही आप सेलेक्ट करेंगे, अप वाली बटन से। ठीक है, तो आप यहाँ पे सिंपल अप वाली बटन प्रेस करें। ठीक है, और ये देखिए मैं अप को प्रेस कर रहा हूं, ये कंटिन्यू अप डाउन हो रहा है। ठीक है, तो हम चले आए सिंपल, ये देखिए ये जो एरो है ये रिकवरी के सामने है। ओके, ठीक है, और यहाँ पे हमको ओके करना है, तो यहाँ पे आपको दिया है वॉल्यूम डाउन टू ओके, यानी कि डाउन वाली बटन से आप ओके करिए। तो सिंपल यहाँ पे हम वॉल्यूम डाउन वाली बटन को प्रेस कर देंगे और यहाँ दोस्तों ये देखिए डिवाइस हमारी यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। ठीक है, तो आप थोड़ा सा वेट करिए।
ओके, कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस आएगा, आप ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों आप देखिए ध्यान से, यहाँ पहला ऑप्शन है reboot system now, second option है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। तो चूंकि आपको डिवाइस को अनलॉक करना है इसलिए आपको सिंपल जाना होगा वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो आप सिंपल वॉल्यूम डाउन की हेल्प से चले आए वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ओके करना है, तो ओके करने के लिए आपको यहाँ पे पावर बटन प्रेस करना होगा। ध्यान से सुनिए, यहाँ पे लिखा है पावर टू सेलेक्ट, यानी कि पावर से आपको ओके करना है। तो सिंपल यहाँ पे पावर बटन को एक बार प्रेस कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए दो ऑप्शन आपको मिल रहे हैं, नो और वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। तो आपको सिंपल जाना है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे, ठीक है। तो सिंपल आप वॉल्यूम डाउन की हेल्प से नीचे चले जाइए वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट पे और यहाँ पे आपको ओके करना है। तो ओके करने के लिए आपको पता है पावर बटन को यहाँ पे एक बार प्रेस करना होगा, ठीक है। जैसे ही मैंने पावर बटन प्रेस किया, यहाँ देखिए फैक्ट्री रीसेट, और ये देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेस होना स्टार्ट हो गया, नाइन टेन, ठीक है। ये कंटिन्यू धीरे धीरे हंड्रेड परसेंट जाएगा, ठीक है। तो आप वेट करिए थोड़ा सा, और जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा आपको डिवाइस को रिबूट करना होगा, ठीक है। तो अभी ये प्रोसेस अभी हो रहा है, आप थोड़ा सा वेट करें। दोस्तों इस मेथड को बोलते हैं hard reset, ठीक है। और मुझे उम्मीद है कि मेरी इस वीडियो को देखकर आप अपने Huawei Y5 Prime को बहुत आसानी से hard reset करके अनलॉक कर पाएंगे, किसी भी टाइप का लॉक रिमूव कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए 99% हो चुका है और आपको वेट करना है ये 100, ठीक है। अब ये देखिए जैसे ही 100% कंप्लीट हुआ, डिवाइस हमारी फिर से बैक पोजीशन पे आ गई, यानी कि ये बैक आ गई, ठीक है। और यहाँ पे आपको अब डिवाइस को रिबूट करना है, ठीक है। तो सिंपल आप ये जो लिखा है रिबूट सिस्टम नाउ, ठीक है, आप सिंपल इस पे क्लिक कर दें, ठीक है। अब यहाँ आपकी डिवाइस रिबूट हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट हो गई, ठीक है। तो अब आप वेट करें डिवाइस को पूरी तरह से चालू होने तक। और दोस्तों मैं बता दूं कि जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से चालू होगी तो आप देखेंगे कि आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और फाइनली आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो चुकी होगी।
दोस्तों अगर आपके कोई भी सवाल हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, तो प्लीज़ दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर करें। मैं जल्द से जल्द आपके प्रॉब्लम्स की बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और दोस्तों साथ ही साथ अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, पसंद आती है, तो प्लीज़ अपना प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल के प्रति बनाए रखिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। एक चीज़ दोस्तों ध्यान दें, आप डिवाइस को Hard reset करने के बाद डिवाइस चालू होने में थोड़ा सा टाइम लेता है, तो आप यहाँ पेशेंस रखें, वेट करें पूरी तरह से डिवाइस को चालू होने तक। और अब यहाँ दोस्तों देखिए डिवाइस हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से चालू हो चुकी है, ठीक है। और जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से चालू होगी तो आपके डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा, ठीक है। और अब हमें करना क्या होगा, सिंपल ये जो एंड्रॉयड सेटअप है इसे कंप्लीट करना होगा। तो ये यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से स्किप कर देंगे, ठीक है, और यहाँ से नेक्स्ट करेंगे, आ, उसके बाद नेक्स्ट, ठीक है, और यहाँ से ये स्किप कर देंगे, ठीक है। उसके बाद सेटअप एज न्यू, और अब आपको बस सिंपल एंड्रॉयड सेटअप पूरी तरह से कंप्लीट करना है। ओके, मोर पे क्लिक करिए, एक्सेप्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से आप स्किप कर दीजिए, ओके, ठीक है। यहाँ से आप चाहें तो फेस या पैटर्न, पिन, पासवर्ड यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैं इस ऑप्शन को यहाँ से स्किप करूंगा। और finally your phone is ready, यहाँ से गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे। और फाइनली दोस्तों ये देखिए हमारी डिवाइस ये पूरी तरह से एंड्रॉयड सेटअप करने के बाद हमारी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो गई, चालू हो गई, और आप देख सकते हैं पूरी तरह से डिवाइस हमारी अनलॉक हो गई, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत आसानी से अपने Huawei Y5 Prime 2018 का pattern lock, pin lock और password lock बहुत आसानी से रिमूव कर पाएंगे। अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो मैं दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसे ही आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा। तो thank you दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.